क्या आपको प्रेगनेंसी में white discharge आता है? कम आता है, बहुत ज़्यादा आता है, पतला आता है, गाढ़ा आता है? प्रेगनेंसी में white discharge आना किस बात का संकेत होता है? प्रेगनेंसी में white discharge कैसा नॉर्मल होता है, कब नॉर्मल होता है, कब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, तमाम तरीके के सवाल आपके मन में आते हैं। तो इन्हीं सारे सवालों को शांत करने के लिए, उन सभी के जवाब देने के लिए आज मैं आप सभी के सामने प्रकट हो गई हूँ। सो, स्वागत है आपका एक बार फिर से आज के इस नए video में। आप देख रहे हो Reshu's blog YouTube channel, मैं हूं आपके साथ रेशु। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का नया video नई एनर्जी के साथ। तो जैसे आप प्रेग्नेंट होते हो आपको white discharge आना शुरू हो जाता है। शुरुआती एक से तीन महीने जो ये white discharge होता है वो एकदम पतला हो सकता है, पानी की तरह भी हो सकता है। इसके बाद जैसे ही आप सेकेंड ट्राइमेस्टर में आते हो, फोर टू सिक्स मंथ में आते हो, तो आप देखोगे आपके white discharge जो है वो थोड़ा सा गाढ़ा टाइप का होने लगेगा, थोड़ा थिक हो जाएगा। एंड धीरे धीरे सातवें आठवें नौवें महीने तक आते आते आपका जो white discharge है बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगा। नौवें महीने में तो ये एकदम बलगम की तरह नजर आने लगेगा। अब फ्रेंड्स जो ये white discharge होता है वो आपके बच्चेदानी के मुंह पर लगा होता है, जो आपके बच्चे को पूरे नौ महीने तक बाहरी बैक्टीरिया इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करता है, मतलब अंदर नहीं जा पाता है यूटेरस तक, जिससे बच्चा बिल्कुल सुरक्षित रहता है पूरे नौ महीने तक। साथ ही साथ प्रेगनेंसी में white discharge आना अच्छी बात भी होता है, क्योंकि ये आपके प्राइवेट पार्ट को अंदर से क्लीन रखता है। बाहरी पार्ट तो आप क्लीन कर लेते हो, लेकिन अंदरूनी पार्ट को आपका white discharge पूरे तरीके से क्लीन करता है। मतलब जो भी पार्ट बाहर निकल के आता है प्राइवेट पार्ट से, तो वो आपके प्राइवेट पार्ट की क्लीनिंग होती है। अब फ्रेंड्स, कब white discharge नॉर्मल नहीं होता है? तो फ्रेंड्स, अगर कभी भी आपको नज़र आए कि इसका जो रंग है वो हरा है, भूरा है, लाल है और बहुत ज़्यादा उसमें स्मेल आ रही है, साथ ही साथ आपके प्राइवेट पार्ट में खुजली बहुत ज़्यादा है, लाल लाल दाने हो गए हैं, चकत्ते हो गए हैं, जलन होती है आपको यूरिन करते समय, तो इन सारी कंडीशन में प्रॉब्लम हो सकती है। ऐसे में आपको तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए, ठीक है। इसके बाद एक और चीज़, जैसे कि प्रेगनेंसी के नौवें महीने तक आते आते आपको जो white discharge हो रहा है वो एकदम गाढ़ा हो जाता है, क्योंकि जो आपके बच्चेदानी के मुंह पर लगा है वो जब बच्चा नीचे आता है तो उस पर प्रेशर पड़ता है, और प्रेशर पड़ने से जो white discharge है, मतलब जो म्यूकस प्लग का रूप ले लेता है, वो बाहर निकल जाता है और तभी से आपके बच्चेदानी का मुंह खुलना शुरू हो जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। लेकिन नौवें महीने में आपको सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि इस टाइम आपकी पानी की थैली फट सकती है। पानी की थैली फटना मतलब कि वाटर ब्रेक हो जाना, जिसमें आपका बच्चा रहता है वो थैली फट जाना, मतलब कभी भी आपकी डिलीवरी हो सकती है। तो अगर आपको जब भी लगे नौवें महीने में, ये आपके साथ सातवें आठवें महीने में भी हो सकता है। अगर कुछ प्रॉब्लम हो जाती है तो, तो इसीलिए इस टाइम तीनों महीने में ही आप सतर्क रहिए। कभी भी लगता है कि पानी की तरह आपके प्राइवेट पार्ट के रास्ते से निकल रहा है और रुक नहीं रहा है, आप यूरिन पास कर ले रहे हो, सब कुछ कर ले रहे हो, फिर भी लगातार आता जा रहा है, तो ये पानी की थैली फटना होता है। ऐसे में आप तुरंत हॉस्पिटल जाइए बिना देरी किए हुए, आपका कोई सा भी महीना चल रहा हो। बाकी थोड़ा थोड़ा white discharge आना पूरी प्रेगनेंसी में नॉर्मल होता है, ये ज़रूरी भी है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आई होप एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको काफ़ी पसंद आई होगी, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट video में। Bye bye, thank you so much.